हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूटुब चैनल इस्टीडी पॉइंट वित केके पर दोस्तों कोपा तेओरीकिस क्लासेस में आज का हमारा टॉपिक है डेटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम जिसके अंतर गथम Database Management System से related question को देखने वाले हैं तो दोस्तों अगर आप लोग अभी तक चैनल पर नए हैं तो किर्पया वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें तो चलिए आज की क्लास को हमें स्टार्ट करते हैं पहला question है आपका What is the maximum number of characters allowed in text field is access आफसन नमबर A 255 आफसन नमबर B 256 या आफसन नमबर C 64000 या आफसन नमबर D 65000 तो इसका राइट एंसर होगा आफसन नमबर A 255 एक text field में हम अधिक्तम 255 characters को लिख सकते हैं next question है आपका What is the expansion of OLE in access access में OLE का विस्तार क्या है आफसन नमबर A object linking and embedding या आफसन नमबर B object linking and encrypting या आफसन नमबर C object linking and editing या आफसन नमबर D object linking तो इसका राइट एंसर होगा आफसन नमबर A object linking and embedding OLE का पूरा नाम object linking and embedding होता है नेश्ट क्यूस्चन है आपका What is the maximum length of the field name in access Access में field नाम की अधिकतम लंबाई क्या है आफसा नमबर A 16 करेक्टर आफसा नमबर B 32 करेक्टर आफसा नमबर C 64 करेक्टर या आफसा नमबर D 128 करेक्टर तो इसका एंसर होगा आफसा नमबर C 64 करेक्टर नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which view in use to arrange table data in different graphical layout of summarize data डेटा को संचेप करने के लिए विभिन graphical layout में table data की ब्योस्था करने के लिए किस दिर्ष काउपयोग किया जाता है आफसा नमबर A table view आफसा नमबर B design view या आफसा नमबर C data sheet view या आफसा नमबर D pivot chart view तो इसका एंसर होगा आफसा नमबर D pivot chart view नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which view allow to modify tables structure in access एक्सस में कौन साधिरिस तालिका की सरचना को संसोजित करने की अनुमती देता है आफसा नमबर A design view आफसा नमबर B data sheet view या आफसा नमबर C pivot table view या आफसा नमबर D pivot sheet view तो इसका राइट एंसर होगा आफसा नमबर A design view नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which object store information about related data संबंधित डेटा के बारे में जानकारी कौन सी वस्तु या आपजेक्ट संग्रहित करती है आफसा नमबर A document आफसा नमबर B table आफसा नमबर C page या आफसा नमबर D screen तो इसका एंसर होगा आफसा नमबर B table नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which key stock is used to move the active cell toward ride-in access table एक्सेस table में सक्रिय सेल को दाई ओर ले जाने के लिए किस stock का उपयोग किया जाता है या किस shortcut की का उपयोग किया जाता है आफसा नमबर A control plus tab आफसा नमबर B alt plus tab या आफसा नमबर C tab या आफसा नमबर D shift plus tab तो इसका राइट एंसर होगा आफसा नमबर C tab टैब को प्रेस करते हैं नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which key stock move the active cell toward left-in access table एक्सेस table में कौन सा इस्टोक सक्रिय सेल को बाई और ले जाता है आफसा नमबर A F2, आफसा नमबर B F5, या आफसा नमबर C tab या आफसा नमबर D shift plus tab तो इसका राइट एंसर होगा आफसा नमबर D shift plus tab नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which combination of key जूम दा content of active cell in access table आफसा नमबर A control plus F2, आफसा नमबर B control plus F5, या आफसा नमबर C shift plus F2, या आफसा नमबर D shift plus F5 तो इसका एंसर होगा आफसा नमबर C shift plus F2 नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which combination of key allow user to move to the first field in the first record in access table की का काउन सा संयोजन उपियोग करता को access table में पहले record में पहले छेत में जाने की अनुमत देता है आफसा नमबर A control plus tab आफसा नमबर B shift plus tab या आफसा नमबर C shift plus home या आफसा नमबर D control plus home तो इसका राइट एंसर होगा आफसा नमबर D control plus home नेश्ट क्यूस्चन है आपका Which command quickly locate the data is accessible काउन सी कमाण डेता को जल्दी से access करती है आफसा नमबर A find आफसा नमबर B locate आफसा नमबर C search या आफसा नमबर D edit तिसका आप एंसर होगा आफसा नमबर A find एस्ट क्यूस्चन है आपका Which technique prevent invalid data being saved in access table Access table में अमान डेता को किस तकनीक से बचाया जाता है आफसा नमबर A index आफसा नमबर B filter या आफसा नमबर C validation rule या आफसा नमबर D input mark तो दोस्तों इसका राई टेंसर होगा आफसा नमबर C validation rule Next question है आपका Which validation rule accept only A to Z letter for field in access Access field के लिए काउन सा सत्यापन्यम केवल A से Z अच्छर को स्विकार करता है आफसा नमबर A या आफसा नमबर B या आफसा नमबर C या आफसा नमबर D तो दोस्तों इसका राई टेंसर होगा आफसा नमबर A Next question है आपका Which validation rule allow only 0 to 9 for field in access Access field के लिए काउन सा सत्यापन्यम केवल 0 से 9 तक की अनुमत देता है आफसा नमबर A या आफसा नमबर B या आफसा नमबर C या आफसा नमबर D तो इस question का राई टेंसर होगा आफसा नमबर D Next question है आपका Which validation rule allow only positive numbers for field in access आफसा नमबर A या आफसा नमबर B या आफसा नमबर C या आफसा नमबर D तो दोस्तो इसका राई टेंसर होगा आफसा नमबर A इस नल और greater than is equal to 0 नेश्ट क्यूस्टन है आपका What is allowed the input mark symbol has in access एक्सेस में input mark has symbol को क्या आनमती है आफसा नमबर A लेटर और डिजिट आफसा नमबर B लेटर A थूँ जेड आफसा नमबर C एडिजिट 0-9 बिद प्लस-minus-sign या आफसा नमबर D एडिजिट 0-9 बिद आउट प्लस-minus-sign तो इसका राई टेंसर होगा आफसा नमबर C एडिजिट 0-9 बिद प्लस-minus-sign नेश्ट क्यूस्टन है आपका Which validation rule allow exactly digits for number filled in access option number A या option number B या option number C या option number D तो इसका राई टेंसर होगा option number C is null or greater than is equal to 0 and less than is equal to 99,9999 Next question है आपका What is the output when the data 1678.95 is set to the number format has has 0.00 in access जब data 1678.95 access में number format has has 0.00 पर set होता है तो output क्या होगा option number A 1670 या option number B 1670.95 या option number C 1678 या option number D 1678.95 तो इसका राई टेंसर होगा option number D 1678.95 नेस्ट क्यूस्ट है आपका Which of the following is a valid time format in access नेमन लिखित में से काउन सा access में एक valid time format है option number A या option number B या option number C या option number D तो दोस्तों इसका राई टेंसर होगा option number A HHMMSSAM अबलिक PM नेस्ट क्यूस्ट है आपका Write the output when the data primary key is set to the text greater than in access option number A या option number B या option number C या option number D तो इसका राई टेंसर होगा option number B primary key नेस्ट क्यूस्ट है आपका what is the output when the data foreign key is set to the text format in access option number A या option number B या option number C या option number D तो इसका राई टेंसर होगा option number B नेस्ट क्यूस्ट है आपका what is the reason for not accepting zero in the field of access table access table में zero को सिविकार नहीं करने का कारण क्या है option number A या option number B या option number C या option number D तो इसका राई टेंसर होगा option number A field is set width is null or greater than zero तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं आपसे एक next वीडियो में एक ने टॉपिक के साथ तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपिया वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर करें प्राइब